आदमी के शब्द नहीं, उसका वक्त बोलता है। दो जहां के बीच फर्क सिर्फ एक सांस का है। चल रही है तो यहां, रुख गई तो वहां। इंसान भी कितना अजीब है। प्रार्चना करते वक्त समझता है कि भगवान सब सुन रहा है। पर निंदा करते वक्त यह भूल जाता है। पुन्य करते वक्त समझता है कि भगवान सब देख रहा है। पर पाप करते वक्त यह सब भूल जाता है। दान करते वक्त समझता है कि भगवान सब में बसता है। पर चोरी करते वक्त यह भूल जाता है। प्रेम करते वक्त समझता है कि सारी दुनिया ईश्वर ने बनाई है पर नफ्रत करते वक्त ये भूल जाता है और फिर भी मनुष्य अपने आप को बुद्धिमान समझता है। विचारों को नहीं सिर्फ शरीद को धोती है। तन जितना घुमे उतना ही स्वस्थ रहता है और मन जितना स्थिर रहे उतना ही स्वस्थ रहता है। चौराहे पर खड़ी नेकी और बदी दोनों इंतजार करते हैं। कर्म अच्छे होगे तो नेकी गले लगा लेगी वरना बदी के हवाले हो जाओगे। जिस दिन आप अपनी हसी के माले खुद बन जाओगे उस दिन के बाद आपको कोई रुला नहीं सकता। अगर चाहते हो कि भगवान मिले तो कर्म ऐसा करो जिससे दुआ मिले। कैसे करूं शुक्रिया तेरी महरबानियों का मेरे रब मुझे मांगने का सलीका नहीं है पर तु देने की हर अधा जानता है। इस पूरी काइनात में मेरे जर्रे भर वजूत का कोई तुमाएना होगा क्योंकि मेरा इश्वर कोई भी चीज बेकार नहीं बनाता। प्रेम चाहिए तो समर्पन खर्च करना होगा विश्वास चाहिए तो निस्ठा खर्च करनी होगी साथ चाहिए तो समय खर्च करना होगा। किसने कहा, रिष्टे मुफ्ट में मिलते हैं, मुफ्ट में तो हवा भी नहीं मिलती, एक सांस भी तभी आती है, जब एक सांस छोड़ी जाती है। ईश्वर के बनाई इस रिष्टी, बेश कीमती खजानों से भरी है, पर चौकीदार एक भी नहीं। व्यवस्था इतनी खुबसूरत कि दुनिया में अर्बो व्यक्तियों का आवा गमन हर साल होता है, परन्तु यहां से, कोई एक तीली भी नहीं ले जा सकता। भगवान कहते हैं, हर बार समभाल लूँगा, गिरो तुम चाहे जितनी भी बार, पर गुजारिश एक ही है, कभी मेरी नजरों से मत गिरना। खिल सको, तो फूल की तरह खिलो, जल सको तो दीव की तरह जलो, मिल सको तो दूद में पानी की तरह मिलो, ऐसी ही जीवन की नीती हो, रीती हो, प्रीती हो, सबका खयाल रखना, पर अपना भी खयाल रखना, हमेशा मुस्कुराते रहना, कभी अपने लिए, तो कभी अपनो के लिए साहे बंदगी